चलिए स्टार्ट करते आज एक लास आज एक लास में हम देखेंगे कमपनी एकाउंट्स रिलेटेंड मल्टिपल चॉइस कोशन जो कि कॉमर्स के स्टुडेंट के लिए बहुत ही महत्पूर है उसके साथ साथ उन बच्चों के लिए बहुत ही महत्पूर होने वाला है जो बि तो वीडियो को बिना स्किप के अंतक जरूर देखिए लास्ट वीडियो में 50 तक कोशन देख चुके हैं आज देखते हैं कोशन नंबर 51 से लेकर के सिक्षी तक कोशन नंबर 51 नीजी कमपनी की अधिक्तम सदस्य संख्या होती है आप्शन है A है 10 B है 200 C है 50 D है असंख्या त तो एक नीजी कमपनी में सदस्यों की जो अधिक्तम संख्या होती है वो 200 होती है जिसका जो राइट एंसर है वो आप्शन B 200 कोशन नंबर 52 सारवजनिक कमपनी की निवंतम वा अधिक्तम सदस्य संख्या है आप्शन A है 7 वा 5 B है 10 वा 20 C है 7 वा असमित और D है नेरधारित सदस्यों की संख्या जो होती है कम से कम साथ होती है और अधिक सद्यक कोई सीमा नहीं होती है मतलब आसमित होती है जो राइट एंसर होगा वो होगा ऑफ्शन C साथ वा आशमित Quxon No 53 आवेदन रासी अंसों के अंकित मुल से कम नहीं होनी चाहिए आवेदन रासी अंसों के अंकित मुल से कम नहीं होनी चाहिए तो इसका जो राइट एंसर है वो है आवेदन रासी अंसों के अंकित मुल से कम नहीं होनी चाहिए इसका जो right answer है वो है option A 25% से Question number 54 रिड़ पत्रों पर बट्टा है option A है लाभों का नियोजन B है लाभों पर प्रभार C है संचय और D है आयोजन तो इसका जो right answer है वो है option B लाभों पर प्रभार Question number 55 केवल पूर प्रदत अधिमान अंसही सोधनी है ऐसा उलेक है option A है धारा 80 में B है धारा 81 में C है धारा 89 में और D है धारा 78 में तो केवल पूर प्रदत अधिमान अंसही सोधनी है ऐसा धारा 80 में बताया गया है तो इसका जो right answer है वो है option A के धारा असी में, कोशन नमबर 56, रिर्पत्रों पर बट्टे को अपलिखित करना चाहिए, आप्शन A है पांच वर्स में, B है निर्गमन के वर्स में, C है रिर्पत्रों की कुल अवधी में, D है सोधन के वर्स में, तुसका जो राइट एंसर है, वो है आप्शन C, रिर्पत पत्रों की कुल अवधी में। Q57. RID पत्रों के सोधन पर प्रीमियम खाता है। तो इसका जो राइट एंसर है। Own recipe, ransom a. सभी खाता। Q58. प्रिप्टी एट Capital Redemption Reserve Account में हस्तनांतर किया जाता है Option A है Unsearन खाते में से B है Sमान संचे में से C है Unsear Premium खाते में से D है उपरिउक्त में से कोई नहीं तो इसका जो राइट एंसर है वो है Option B समान संचे में से Question No. 59 है D है पूजचे के संचे में यzzating W descic Option C मतलब रिड़पत सोधन कोई खाते को जो बैलेंस बसता है उसको हम समान संचे में ट्रांसफर करते हैं कोशेन नमबर 60 ओन डिवेंचर अकाउंट को रद करने पर लाब या हानि किस खाते में हस्तनांतरित करते हैं आप्शन A है समान संचय या फूजी गत संचय में B है अंसरण खाते में C है लाब होता ही नहीं है D है इसी खाते में रहता है तो ओन डिवेंचर अकाउंट को जब हम रद करते हैं तो उससे लाब या हानि होता है उसको हम समान संचय या फूजी गत संचय में हस्तनांतरित करते हैं तो इसका जो राइट एंसर होगा वो होगा आप्शन A समान संचय या फूजी गत संचय में अभी के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए साथ में बेल आइकन को जरूर दबाईए ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलता रहें धन्यवाद आपका समय सुभो